हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
माँ की बहू रिंकू गांव से थी और अब रिंकू को शहर के लड़कियों की तरह फैशन में रहना तो नहीं आता था, लेकिन वो अपने ऊपर फैशन को लेकर एक्सपेरिमेंट जरूर करती थी। एक बार रिंकू टीवी में एक लड़की को 5 चोटी बांधे देखती है। हालांकि वो तो सुंदर लग भी रही थी, लेकिन अब रिंकू अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाते हुए सोचती है।
कल ही विमला आंटी मेरी चोटी को देखकर कह रही थी कि मुझे तो बाल बनाने तक का सेंस नहीं है। अब दिखाती हूँ मैं इन्हें कुछ अलग करके।
इसी के साथ रिंकू अपने बालों की 5 चोटियां बना लेती है और अब जैसे ही रिंकू उस पर अपना साड़ी का पल्लू डालती है तो उसकी चोटियों की वजह से साड़ी के पल्लू ऊपर से उठ जाता है। लेकिन तभी रिंकू की सास रमा रिंकू को आवाज लगाती है।
आई माँ जी, ये लोग तो मुझे ठीक से तैयार भी नहीं होने देते और बाद में कहते हैं फैशनलेस बहू आ गई है घर।
अब रिंकू ये बड़बड़ाती हुई अपनी सास रमा के पास जैसे ही पहुंचती है, वैसे ही रमा तो अपनी बहू को देखकर हैरान रह जाती है, क्योंकि रिंकू की चोटियों की वजह से उसकी साड़ी का पल्लू जो उठा हुआ था, जिसे देखकर रमा अपनी बहू से कहती है,
हाय रे दैया, ये क्या कर रखा है अपने बालों के साथ? ये तेरी साड़ी का पल्लू क्यों उठा हुआ है?
माँ जी, वो आपको समझ नहीं आएगा। दरअसल मैंने ना नए फैशन की चोटी बनाई है।
अगर इसे फैशन कहते हैं तो नेटवर्क की क्या ही जरूरत होती। सब तो अपनी बीवी को ऐसे ही 5 चोटी बनाकर घूमते फिरते ताकि नेटवर्क मिल जाए।
देखिए माँ जी, आप मेरी चोटियों के बारे में कुछ ना ही बोले तो ज़्यादा अच्छा होगा। ये मेरा फैशन है।
वो तो दिख रहा है तेरा फैशन। फैशन के नाम पर ना जाने एलियन बनी फिर रही है। ऐसे रात में घूमने मत निकल जाइयो, एक दो तो अपनी जान वहीं त्याग देंगे।
रिंकू को उसकी सास की बात बुरी लगती है, लेकिन उसने तो सुना था कि जिसकी निंदा होती है असल में वही कामयाब भी होता है। और इसी के साथ हॉल में बैठी रिंकू देर शाम टीवी देख रही थी। तभी रमा की पड़ोसन विमला का आना होता है और वो रिंकू को ना देखकर उसकी चोटियों को देखकर डर जाती है और भूत भूत कहते हुए इधर उधर भागने लगती है। तभी शोर सुनकर रमा आती है और वो विमला से कहती है,
दिन में तूने कौन सा भूत देख लिया? कहीं तूने रिंकू को तो नहीं देख लिया था ना?
मजाक मत कर रमा, वो यहीं तो बैठी थी अभी, कहाँ गई?
तभी जब विमला पीछे घूमती है तो उसके पीछे रिंकू खड़ी होती है और अब की बार तो विमला रिंकू के बालों को देखकर बेहोश हो जाती है और ये देखकर रमा अपनी बहू को कहती है,
हो गया कल्याण, मुझे तो पता था तेरी शक्ल ही देखकर कोई डर जाए, लेकिन तूने तो उससे भी ये भयानक रूप ले लिया है जिसकी वजह से तू और भी डरावनी लग रही है। चल अब उठा इसे, सोफे पर बिठा देते हैं।
अब जैसे तैसे रमा और रिंकू मिलकर विमला को सोफे पर बैठाते हैं तो थोड़ी देर बाद विमला की आंखें खुलती है और ये देखकर रमा अपनी बहू से कहती है,
हट जा इसके सामने से, अब की बार दौरे ना पड़ जाए इसे।
रमा, तूने मुझे बचा लिया उस चुड़ैल से, न जाने वो मेरे पीछे क्यों पड़ी है।
रिंकू की ननद भी रिंकू की 5 चोटी देखकर बहुत हंसती है और वो अपनी भाभी से कहती है,
भाभी कुछ भी कहो, भैया को नेटवर्क की प्रॉब्लम बहुत होती है, अब नहीं होगी। आपकी 5 चोटियां ही एंटीना का काम कर रही हैं। सो फनी भाभी।
भारती, मुझे लगा था आप तो समझोगी इस फैशन को, लेकिन आप भी हंसे ही जा रही हो, तो आपको भी इस फैशन के बारे में कुछ नहीं पता।
क्या कहा भाभी? फैशन? ओ गॉड भाभी, इसे किसने फैशन बनाया? ऐसा लग रहा है जैसे बस किसी भी वक्त आप उड़कर किसी भी दूसरे प्लेनेट चली जाओगी।
रिंकू की 5 चोटियों को भले ही रिंकू फैशन कह रही हो, लेकिन वाकई वो तो बहुत फनी लग रही थी, जिसे देखकर तो विमला की हालत खराब हो गई। अब देर शाम रमा, रिंकू और भारती पड़ोस की शादी में जाते हैं, जहां भी रिंकू की चोटी देखकर सब लोग बहुत हंसते हैं, क्योंकि वो चारों तरफ से उठी हुई जो थी, जिस पर साड़ी का पल्लू भी डालो तो वो भी उठ जाया करता था। तभी शादी में रिंकू को देखकर एक औरत दूसरी औरत से कहती है,
देखो यही है रमा के गांव वाली बहू। एक ही बेटा था रमा का, किसी चीज की कमी नहीं थी, लेकिन अपने बेटे की रमा ने जिंदगी खराब कर दी इस एलियन से शादी करवाकर।
एलियन तो एक पल को अच्छा भी लगता है, इसे देखकर तो मुर्दा भी उठकर हंसने लगे।
तभी वहां रमा आती है और अपनी बहू से कहती है,
बहू, तूने तो आज मेरी बची कुची नाक भी कटवा दी। देख सब हमें कैसे घूर रहे हैं, पूरी मंगल ग्रह की एलियन लग रही है तू। ये फैशन यहाँ करके आना जरूरी था क्या?
माँ जी, आज लोग निंदा कर रहे हैं, कल को यही मेरी कामयाबी पर गर्व करेंगे।
इसमें ऐसा क्या है गर्व करने लायक, ये बताओ भाभी। आपकी चोटियां भी स्ट्रगल कर रही हैं क्या, अनन्या पांडे की तरह?
अब हर तरफ शादी में भी रिंकू की 5 चोटियों की ही चर्चा हो रही थी, लेकिन रिंकू को तो यकीन था कि उसके इस फैशन को कोई तो सपोर्ट करेगा, जहां हर कोई उसका मजाक बना रहा था। तो अब अगले दिन रोज की तरह रिंकू अपनी ननद के साथ मार्केट जा रही थी। तभी एक बच्चा रिंकू को देखकर अपनी माँ से कहता है,
मम्मा मम्मा देखो ना, चलता फिरता एंटीना। मुझे ये चाहिए मम्मी, मुझे ये चाहिए, मैं इसे गिन गिन्नी बनाऊंगा। मुझे ये चाहिए मम्मा, मुझे चाहिए।
चुप करके निकल ले यहाँ से, मेरी भाभी की चुटिया है वो, तेरी घिनघिनी नहीं।
सही किया भारती, ये बच्चे भी ना, ना जाने फैशन को भी क्या ही समझ लेते हैं।
भाभी, इसे किसने फैशन बनाया है ये बताओ, आपको खुद को देखकर हंसी नहीं आती है?
हंसे मेरे दुश्मन, जो हंसते भी हैं मेरी इन चोटियों को देखकर, लेकिन मैं भी बड़ी ढीठ हूँ, लोगों को दिखा कर ही रहूंगी कि आखिर ये फैशन ही है।
अब रिंकू और भारती मार्केट पहुंचते हैं। तभी एक लड़का अपने फोन पर हेलो हेलो कर रहा था।
तभी उसकी नजर रिंकू की चोटियों पर जाती है और वो लड़का तुरंत बोल पड़ता है।
बहुत देर से ट्राई किए जा रहे हैं, नेटवर्क वहाँ लग ही नहीं रहा था। अब जब ये खुद ही एंटीना चलकर आवे है तो इसी से नेटवर्क वहाँ कनेक्ट वा कर लेता हूँ।
तभी वो लड़का रिंकू से कहता है,
अरे दीदी तनिक रुकी ना, नेटवर्क वा तनिक कनेक्ट करवा दी, बहुत देर से हमरी माई का फोन वा आवत है।
ये सुनकर भारती अपनी भाभी का हाथ पकड़कर मार्केट में घुस जाती है और जब फिर से रिंकू और भारती मार्केट से घर जाने लगती है तो वही लड़का फिर से रिंकू और भारती के पीछे लग जाता है और रिंकू को रुकने के लिए कहता है, लेकिन दोनों जल्दी से घर पहुंचते हैं और जैसे ही दोनों हॉल में आते हैं वो लड़का भी दोनों के पीछे खड़ा होकर कहता है,
बहुते भगा ली दीदी, अब तनिक एंटीना कनेक्टवा करवा दी ही।
निकल अभी के अभी मेरे घर से, हमारा पीछा करता हुआ यहाँ तक आ गया है।
इतने में रमा भी वहां आ जाती है और अपनी बहू से पूछती है,
बहू, ये किस चोर को तुम अपने साथ ले आई हो?
अरे अम्मा ई का कही ना, तनिक हमरा के नेटवर्कवा दे देही, ई खातिर तो हम यहाँ तक आइल हैं।
बेटा, तूने ना गलत समझ लिया है, ये मेरी बहू की चोटियां हैं जो उसने अपना फैशन समझ लिया है।
अम्मा झूठे ना बोली ना, ई चोटी ऐसे खड़ा काहे है?
ना जाने मुझे भी समझ नहीं आया बेटा, मैं तेरे हाथ जोड़ती हूँ, इससे पहले से ही परेशान हूँ, अब तू जा कहीं और एंटीना ढूंढ ले।
रमा उस लड़के को जैसे तैसे भगा देती है और अपनी बहू से कहती है,
अभी के अभी इन चोटियों के फैशन को बंद कर, वरना तुझे टकली कर दूंगी, समझी? आज तेरी वजह से लड़का घर में घुस आया, कल को कोई और आ जाए।
हाँ हाँ माँ जी, मैं भी बहुत डर ही गई थी और इसने तो हमें मार्केट में भी बहुत दौड़ाया है।
अब रिंकू अपनी चोटी को ठीक से खुले बालों में ही गुथ कर बना लेती है, क्योंकि उसकी ना सिर्फ बेइज्जती हुई उन 5 चोटियों की वजह से, बल्कि उसके पीछे एक गवार अनजान व्यक्ति भी पड़ गया था जो कि उसके घर तक आ गया।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।